हलो गाइज, वेलकम चु माई बिल्लॉग चैनल, आज हम जा रहे हैं पिथोड़ागर्ड, तो पिथोड़ागर्ड में बहुत सारा है गूमने के लिए, तो हम जहाँ जहाँ गूमेंगे, आपको भी गूमाएंगे, दिखाएंगे वहां का दृष्चित, तो मिलते हैं चलिए आगे, अभी बजरे सुबह के 6, अभी हम जाएंगे झालिए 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 यहां झालिए तो थाक likes जक哇 आएंगे, वहाँष झालिए को प जाएंगे, झालिएंगे, यहाँजे पां यहाँजे…। झाल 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 तो गाइस फाइनली अभी हम पहुचे वे चमपावत में पहुचे वे और यहां से अभी हमें जाने है लोहागाट लोहागाट यहां से 19 किलोमेटर है फिल लोहागाट से आगे जाने हमें पिथाड़ागड तो वहीं से हमें पता चलेगा पिथाड़ागड कितना है कमी है शा मतलब बहुत अच्छ है चंपावत अभी बरफ पड़ी होगी आपर तो वो अभी पिगल रही है तो वो पूरा भाबाफ उटके हारत इतना अच्छा लग रहा है मतलब बहुत प्यार है चंपावत चांग हमें चंपावत के गोलजु मंदिर में आप दर्शन कर सकते हैं यहां पर हुआ है कर पूर गोरं, कर नावतारं, संसार चारं तो जस्ट अभी हम चमपावत के गोलजु मंदिर से दर्शन करके आ रहे हैं, अब हमें जाने हैं पिथोड़ागड, तो अब यहां से पिथोड़ागड के लिए दूरी तै करनी है, तो पहले हमें जाने हैं लोहागाट, फिर जाने हैं डीडी हाट, पिथोड़ागड में हैं तो अभी हम चंपावत में बहुत अच्छा लगा यहां पर गोलजु मंदिर में तो सुकून मिला बहुत अच्छा लगा यहां मंदिर में अगर आप चंपावत कभी आए तो आप यहां पर आ सकते हैं बहुत जादा सुकून है यहां पर मंदिर में मतलब बहुत अच्छा कर दो कर दो तो अभी हम पहुचे वे लोहा घाट में ये शाय दिये तो फिर अभी हमें आपे ट्रैफिक मिला हुए है धाई घंटे शायद में भी वेट करना पड़ेगा तो मैं आपको ट्रैफिक दिखा देती हूँ कि दतना सारा ट्रैफिक है और पीछे का व्यू बहुत जादा झाल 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 अब भी हम बैरी नाग पहुचे हुए तो इसके बाद हमारा जो ब्लॉग रहेगा वो पाताल भूबनेश्वर का रहेगा तो इसके बाद वाला ब्लॉग मिस ना करना और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब तीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलेगा और इंस्ट्राग्राम पे तनुजबट ऑफिशियल नाम से मेरा पेज है आप मुझे फॉलो कर सकते है वापे मिलते है नेक्स ब्लॉग में ओके बाई बाई